Hello friends, नमस्ते, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं हूँ रोली और आप देख रहे हैं ROLI'S LIFE STILE. आज मैं आप लोगों के सामने लेके आई हूँ एक रिक्वेस्टेड वीडियो। मुझे बहुत दिन से रिक्वेस्ट कर रही थी एक मेरी सब्सक्राइबर है, मैं उनका नाम यहाँ पे कहीं पे स्क्रीन पे लगा दूंगी, जो उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट की थी वो जो स्क्रीनशॉट में लेके लगा दूंगी। वो मुझे एक नहीं कई बार ये रिक्वेस्ट कर चुकी हैं कि दी मुझे बहुत ज़्यादा hair fall हो रहा है, प्लीज़ मुझे कुछ उपाय बताइए। और उनको बहुत ज़्यादा hair fall की प्रॉब्लम हो रही है। तो मैंने सोचा चलो ठीक है कि मैं क्यों ना उनको कुछ ऐसी रेमेडी बताती हूँ जो कि मैं खुद ट्राई करती हूँ। तो गाइज़, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों के सामने एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आप लोग न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब कर दिया है तो बेल प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आपको मेरी वीडियोस थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं, वो आपकी हेल्पफुल थी या नहीं थी। और जितना हो सके शेयर कीजिए ताकि और भी लोग जानें मेरे बारे में। अब शुरू करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले तो मैं एक चीज़ बता दूं कि देखिए, कोई भी जो रेमेडी होती है वो जादू नहीं होता है उससे कुछ भी, क्योंकि ऐसा नहीं है कि आपने बस एक ही बार लगाया और बस आपको फ़र्क हो जाए, आपको एकदम बिल्कुल छूमंतर हो जाए जो भी आपको प्रॉब्लम है। हर चीज़, हर दवा, हर रेमेडी असर करने में थोड़ा टाइम लगता है। अगर आप कोई भी रेमेडी अगर ट्राई कर रहे हो, लगा रहे हो, तो थोड़ा सा टाइम लेता है, एक बार, दो बार, चार बार लग जाता है। पहली बात तो ये हो गई। दूसरी कंडीशन ये भी होती है कि ज़रूरी नहीं है कि जो चीज़ मुझे सूट कर रही है वो चीज़ आपको भी सूट करे, वो आपको भी फ़ायदा करे। कई कई बार ऐसा हो जाता है कि कोई चीज़ मेरे पे फ़ायदा कर रही है वो आप पे भी नहीं फ़ायदा कर रही है, तो ये भी बात हो जाती है। बट ये जो रेमेडी मैं आपको बताने जा रही हूँ, ये अगर मैं इसके बारे में आपको बताऊँ तो बहुत सारे लोगों को मैंने जिनको भी ये चीज़ बताया है, जिन्होंने ये चीज़ किया है, उनको बहुत फ़ायदा हुआ है इससे। एंड I hope कि इससे आपको भी फ़ायदा हो। और वो ये चीज़ है, एक तो मैंने इसके लिए दो चीज़ें मैंने इसके लिए ली हैं। तो सबसे पहले जो चीज़ है वो है ये नीम का तेल, और दूसरी चीज़ एलोवेरा जेल, जो कि मैंने लिया है पतंजलि का। आपके पास अगर कोई और है तो आप कोई और भी ले सकते हो। और ये जो नीम का जो ऑयल है ये कई ब्रांड आता है, और मैं जब मेडिकल शॉप पे, मतलब ये भी आपको मेडिकल स्टोर पे भी मिल जाएगा, आप इवन की कई बार किराने की शॉप पे भी मिल जाता है ये। और ये मैंने लिया है डाबर का, आपको जो भी मिलता है ले लीजिए। एक्चुअली दो उनके पास सिर्फ दो ही ब्रांड थे, एक कोई और बात था और एक ये डाबर था। तो ये जो 50 ml की जो बॉटल है, ये 50 ml की बॉटल है और ये पड़ी है मुझे 65 रुपीज़ में पड़ी है। तो बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, लेकिन हाँ ये है कि ये जो है मेरी जो हेयर ग्रोथ है उसके मुताबिक ये 3 बार चलेगी, तो 3 से 4 बार चलती है, तो ज़्यादा महंगी भी नहीं है, लेकिन ये है कि आपको बहुत फ़र्क पड़ेगा, इससे बहुत इफेक्ट पड़ेगा। और एक चीज़ मैं यहाँ आपको मेंशन कर दूं कि अगर आप चाहो तो, अगर आप इसको ख़रीदना नहीं चाह रहे हो तो आप नीम ऑयल DIY भी कर सकते हो। कैसे करना है आप मुझे एक कमेंट कर दीजिएगा कि, तो मैं आपको DIY करके बता दूंगी कि नीम ऑयल मोस्टली मैं क्या होता है कि मैं घर पे ही बनाती हूँ, मैं ख़रीद के कम लाती हूँ। तो आइए देखते हैं कि इसको हमें यूज़ कैसे करना है।
सो फ्रेंड्स, मैंने ले लिया है यहाँ पे 3 चम्मच मैंने, क्योंकि मेरी जो हेयर ग्रोथ है वो थोड़ा सा ज़्यादा है, बट मैं जो मेरा एलोवेरा जेल था वो थोड़ा सा कम पड़ रहा था मेरे को, और एक्चुअली ख़त्म हो गया था और मैं और लाना भूल गई थी, तो मेरा थोड़ा एलोवेरा जेल कम ही लिया मैंने। बट यहाँ पे मैंने 2 स्पून ले लिया है मैंने एलोवेरा जेल, और उसके साथ मैंने 3 से 4 स्पून ले लिया था मैंने जो नीम ऑयल था वो। और उसके बाद अच्छे से मैंने इसको मिक्स करके और सिर्फ 1 या 2 सेकेंड के लिए आप माइक्रोवेव कर।
दोनों चीज़ आप देख सकते हैं कि मैंने इसको माइक्रोवेव में हल्का सा गुनगुना कर लिया है, सिर्फ 2 या 3 सेकंड के लिए मैंने गुनगुना कर लिया है। आप इसको स्टील की कटोरी में गैस के मतलब किसी चीज़ के ऊपर रख सकते हैं, तभी भी हल्का सा गुनगुना करना है, बस बिल्कुल ज़रा से ये गुनगुना होना चाहिए, ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। और मैंने इसमें लिया है आप मतलब जैसे 2 स्पून मैंने लिया है ऑयल, तो 1 स्पून लिया है मैंने एलोवेरा जेल, और इसको आप अच्छे से मिक्स करके गर्म कर लीजिए। उसके बाद आप अच्छे से स्कैल्प पे अच्छे से किसी चीज़ मतलब अच्छे से रगड़ रगड़ के आप लगा के पूरा बालों को बढ़िया से मालिश कीजिए। अपने बालों में आप पूरा नीचे से लेके ऊपर तक लगाइए, और यहाँ तो ज़रूर लगाइए आप अपने बालों की जो एजेस हैं मतलब जो एंड्स हैं यहाँ पे तो ज़रूर लगाइए, क्योंकि जो यहाँ पे जो बाल होते हैं अक्सर बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, तो इनको मॉइस्चर मिलने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो अच्छे से आप लगाने के बाद जैसे आप नॉर्मल वाटर से अपना हेयर वॉश करते हैं आप वैसे हेयर वॉश कर दीजिए। और I hope कि जिन्होंने मेरे से रिक्वेस्ट की थी वो इसको जब अप्लाई करेंगी, और जो जिसको भी hair fall की प्रॉब्लम है, वो चाहे लड़का हो या लड़की हो, चाहे कोई भी एज हो उनकी, इनको इसको ट्राई कर सकते हैं। एंड ट्रस्ट मी गाइज, ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। मतलब आपको सिर्फ 2 वॉश में दिख जाएगा। इवन आपके बालों में अगर ईचिंग हो रही होगी या डैंड्रफ की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, इवन अगर आपके बालों में जुएँ भी हैं <laughs> तो भी ये सॉल्व हो जाएगा इससे सारा कुछ आपका। तो आप इसको ट्राई करके देखिए और प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा अगर इतना सा भी अगर आपको फ़ायदा हुआ है। और अगर आपको फ़ायदा हुआ तो आपको पता ही है क्या करना है, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना है। अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि उनको भी पता चले कि हाँ कि मतलब ऐसी भी कोई चीज़ होती है जो आपके बालों को इतना ज़्यादा फ़ायदा कर सकती है। आपका 1 से 2 या 3, ज़्यादा से ज़्यादा 3 बार आप लगाएंगे तो आपको इफ़ेक्ट अच्छे से दिखेगा आपको। तो मैं इसको अभी मैं जा रही हूँ इसको।
सकते हो कि मैंने अच्छे से लगा लिया है अपने बालों में, अच्छे से वो ऑयल और एलोवेरा का जो जेल था वो लगा लिया है। इसको मैं 1 घंटे रखूँगी अपने बालों पे, 1 घंटे प्रॉपर इसको मैं रखूँगी। 1 से 1.5 घंटे या 2 घंटे भी आप रख सकते हैं, रखने में कोई ज़्यादा वो नहीं है। हाँ, बहुत ज़्यादा देर ना रखिएगा, नहीं तो आपके जो बाल हैं वो ड्राई हो जाते हैं। तो इसको मैं लगभग 1 से 1.5 घंटा रखूँगी क्योंकि मेरे पास इतना ही टाइम है, उसके बाद मुझे बाहर जाना है। तो बस मैं इसको अभी जो भी नॉर्मल वाटर से जैसे मैं अपने हेयर वॉश करती हूँ शैम्पू कर दूँगी एंड बस बालों को सूख जाने देना है। और उसके बाद आप रिज़ल्ट आप खुद देखेंगे, आपको हेयर एक वॉश में ही आपकी जो भी ईचिंग वगैरह की प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी। आप देख सकते हो कि मैंने काफ़ी अच्छे से लगा लिया है और बालों के यहाँ पे एजेस पे भी लगा के मैंने टाई कर लिया है। तो ऐसे आप लगा लीजिए और मैं अब मिलती हूँ आपसे। Bye bye.